क्राइब कीजे मेरा होनर चैनल और बेल आइकन पर क्लिक कीजे मेरे लेटेस विडियो सबसे पहरे देखने के लिए नमस्कार मेरा हुना चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपको पुर्ती की सिलाई बताऊंगी तो इसमें गला बना हुआ है लेकिन गला काफी बड़ा है इसलिए इसको मैंने कम किया है तो सबसे पहले यह जो चोड़ाई है इसकी यह है साथ इंच के करीम और मुझे लेनी का गला हो गया है अब इधर एक एक इंच पर निशान लगा करके मैंने इस तरह से यह इस तरह से गुमाते जाएंगे तो अपने आप ही गुलाई में आ जाएगा और उसके बाद आप इस तरह से इसको गुल कर सकते हैं और फिर इसकी कटिंग करने हैं कटिंग के लिए आप नपीच में ंट जो निषमीन नशान पर बिच्षिस के डबल करने Pvd दॉटेव के और इस तरह करते से कटिंग करनी हैं रभी जुजमीन तो निषमीन और अधर कंवाओ काप को आते हैं में एम हिएचल फोट्या मै पोट और चुड़ पनाध चुद्धनि आटीत ही ay निगले की कटिंग हो चुकी है अब यह कटिंग वाला कपड़ा है इस कपड़े के नाप से ही हम इसकी 5-pin काटेंगे इस कपड़ा है इसी के नाप से हमें काटना है तो सबसे पहले हम इसको डबल कर लेगे और इसको भी डबल करेंगे और इस तरह से यहां पर रखेंगे एक निशान तो हम इसके सहारे से लगाएंगे और एक इंच का निशान चाहे आप नाप लें या फिर अंदाज से कर लें एक इंच हमको रखना है इसलिए हम इसको डिएड़ इंच पर निशान लगाएंगे क्योंकि हमें दोनों साइड मोड़ना भी है एक एक डिएड़ इंच का निशान लगा लें इस तरह से और इस तरह बोल घुमाते जाएंगे अब इसको गुलाई में जोड़ना है अब हम इसकी कटिंग करेंगे तो पहले यह वाला हिस्सा निकालना है इसके बाद यह दूसरा निशान है उस निसान से कटिंग करेंगे अब हम इसको इस तरह से लखेंगे और इस तरह से रखने के बार यहां से इसमें सिलाई लगा करके और पीछे पलटेंगे पहले मैंने कच्छी सिलाई लगा लिए आप चाहें तो लगा लें नहीं तो सीधे लगा सकती है लेकिन कपड़ा उल्टा रखा है जिससे हम जब पल्टेंगे तो यह सीधा आएगा पाइपिन की तरह है तो इसलिए हम यह सबसे पहले उल्टा रखेंगे इस तरह से हम एकदम किनारे पर नहीं वालकि थोड़ा दूड़ी पर शिलाई लगाएंगे पर शिलाई हो चुकी है यह सिलाई हो चुकी है कि अब मैं एक इसलाई हमेडा ने प्रूड़ी उटादे रही है अब हम इसको फोल्ड़ करेंगे पिछे की तरफ तो इसमें ऐसे कि यह तोड़ी सी हल्की हल्की पाइपिन की तरह दिखाई देगा जितने में हमने शिलाई लगाई है उस तरह से इसको अंदर की तरह फोल्ड करना है शिलाई हम बिल्कुल इसके कपड़े के सहारे सहारे लगाएंगे जिससे यह पाइपिन के तरह दिखाई जाएगे अब पीछे की साइड से हम इस तरह से फोल्ड करके और तुर्पन कर देंगे हुआ है यहां से सिलाय हना unit एक कर दो करें तरहलाों वाजव कर दो कि इस तरह सीदा तके इस्न होटे डाय इसका उल्टा को एक जएन Cabinet इसको हम इस तरह से लगाएंगे और सिलाई लगाएंगे इसमें जो लग चुकी है यह सिलाई अब यह वाला कपड़ा है हमारा दूसरा वाला उसमें भी हम इसी तरह से शिलाई करेंगे इसका भी उल्टा है और इसका सिदा है आखे इसको जोड़ें दोनों बाजू में शिलाई लग चुकी है कि शिलाई लगा लिए हमने अब इसको इस तरह से सीधी साइड में फलटना हमें इस तरह से पहले हम एक सिलाई और लगा लेंगे इसको इस तरह सीधा पलत करके और इसके सारे सारे सिलाई लगा लेंगे इसी तरह दूसरी बाजू में भी सिलाई करनेंगेए अबिए में इसको इस दरह से अंदर मुल करके और उपर से लाइले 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 इस दरह में इन मुलिया अबिए लाइले लाइले इसी तरह में दूसरी वाले में भी इसले लगाने है अबिए दोनों बाज तयार है जोड़ने से पहले बीच करके और बीच falls कर सकेंगे जिससे यहां पर घौर्ण Bio जोड़ सकेंगे अब इसके बाद हमे तोनों पले हैं यह अगला है इसका डिजाइनर गला मैंने अपने पिछले वीडियो में बनाकर बताया है इसको हम इस तरह से डोनु कंदों को ऐसे जोटेंगे और यहाँ से शिलाहाई लगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर साथ रख करके और इस पर शिलाई लगाने हैं डबल शिलाई एक साथ लगा दें पिकंदे जुड़ गए हैं अब इसकी जो शिलाई है इसी के जब आमने इसको डबल करके काटा था ये कटवा ले निशान को और ये सीदा ये भी शिदा दॉझाने है और ये जो कटिंग की टी इसका भी दहानल रखना ही आगे वाले इससे मेंच ने ऑनी है तो इसको इसक ट को सीलाई पर ही रखना हए इस तरह से इसमें पूरे में जोड़ देंगा इस तरह से इसमें पूरे में जोड़ देना अब फिर आम आदे में इस तरह से आगे और जोड़ लेंगे अब जो निशान लगाते हमने उस निशान पर शलाई लगाने हैं यहां से लगातार छिलाई लगाते चलेंगे कॉर्णर का हिस्सा है इस तरह से दोबारा छिलाई लगाएंगे और दोनों को एक बराबर जोड़ना है इस तरह से लगाते जाएंगे अब यह दामन वाला जो निशान है इस निशान से हमें आगी सिलाई नहीं करनी है इसको वापस यहां से मोड़कर और फिर डबल सिलाई लगा देनी है अब यह दामन वाला हिस्सा है उसको हम तुर्पन करेंगे लेकिन आसानी होगी इसलिए हम यहां जो निशान लगा हुआ है इस निशान से इस तरह मोड़कर के और यह कच्छी सिलाई लगा लेंगे इसी तरह से हमें चार उसमें पच्छी सिलाई लगा लेनी है जिससे की हमें तुर्पन करने में असानी रहेगी इस तरह से करके और पच्छी सिलाई लगा लेंगे अगला हिस्सा है अब यह हमारा कुर्ती का पिछला हिस्सा है यह हमारी कुर्ती पुली तरह से तयार हो चुकी है अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कुरें अगला हिस्सा है